हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? मेरे पास काफी मैसेजेस आ रहे थे स्टूडेंट्स के कि सर हम पढ़ना तो बहुत चाहते हैं लेकिन पढ़ नहीं पा रहे, या सिंपली बोलूं तो पढ़ने का मन नहीं कर रहा। तो अगर आपका भी पढ़ने का मन नहीं करता तो ये वीडियो आपके लिए है। आप प्लीज इसको पूरा एंड तक देखना और आपके थॉट्स एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे और आपको एग्जैक्टली समझ में आ जाएगा कि मुझे लाइफ में करना क्या है। ठीक है, ओके। तो देखो मैं डायरेक्टली वीडियो को स्टार्ट करता हूं। तो देखो पढ़ने का मन क्यों नहीं करता, क्योंकि एक मैं साइंटिफिक बात करता हूं एकदम। ह्यूमन एक सोशल एनिमल है, ठीक है। सोशल एनिमल है, इसका मतलब क्या है कि उसको लोगों के बारे में जानना, लोगों के बारे में बात करना बहुत पसंद है। ठीक है, जैसे आप किसी की बात कर रहे हैं, आप एक्स पर्सन के साथ हैं और आप वाई की बात कर रहे हैं, तो आपको बहुत इंटरेस्ट आएगा और आपको कंसंट्रेट नहीं करना पड़ेगा, आपके माइंड पे जोर नहीं आएगा, क्योंकि जब भी आप किसी की बात कर रहे हैं या किसी की बात सुन रहे हैं तो दिक्कत नहीं होती। क्यों? क्योंकि हम सोशल एनिमल हैं, हमें लोगों की बात करना पसंद है, ये हमारा नेचर है। आप मूवीज देखते हैं, मूवी में बहुत इंटरेस्ट आता है, वहां मूवी देखते टाइम आपका दिमाग बिल्कुल नहीं भटकता। क्यों नहीं भटकता? क्योंकि हमें पसंद है वो सब चीजें। क्यों? क्योंकि वहां पे भी लोग चल रहे हैं, वो आपस में अपनी पर्सनल लाइफ की बात कर रहे हैं या अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं या किसी और की बात कर रहे हैं, जो भी है, मतलब इन द सेंस लोगों की ही बातें हो रही हैं। तो लोगों की जहां बातें होती हैं तो वहां हमें दिक्कत बिल्कुल महसूस नहीं होती, क्योंकि ये हमारा नेचर है। ठीक है, तो बट ऑन द कॉन्ट्ररी जब आपको पढ़ाई करनी है तो वहां पे किसी की बात नहीं हो रही, आप किसी इंसान की बात नहीं कर रहे, कोई इंसान अपनी पर्सनल लाइफ शेयर नहीं कर रहा या अपने बारे में कुछ बता नहीं रहा, वहां पे तो सिंपल कंसेप्ट्स हैं, है ना, और उन कंसेप्ट्स को आपको समझना है, तो आपके माइंड पे बहुत जोर आता है और आपको बहुत ध्यान या मतलब यू कैन से बहुत कंसंट्रेट करना पड़ता है, है ना। तो ऐसे सोचो, पढ़ने का मन तो किसी का भी नहीं करता भाई, फ्रैंकली बता रहा हूँ, पढ़ने का मन किसी का नहीं करता, हमें जबरदस्ती काम करना पड़ता है। जबरदस्ती इन द सेंस हमारे माइंड पे जोर आ रहा होता है और हम फिर भी काम कर रहे हैं, समझ रहे हो? मतलब बैक ऑफ द माइंड में हमें लग रहा है कि यार नहीं पढ़ना, नहीं पढ़ना, बट स्टिल आप पढ़ रहे हैं। तो अगर आप पढ़ रहे हैं, मतलब आपका मन नहीं कर रहा पढ़ने का, बट स्टिल आप काम को कर रहे हैं, मतलब आप पढ़ रहे हैं, दैट मीन्स आपको बहुत ज्यादा मोटिवेशन की जरूरत है, समझ रहे हो? आप अंदर से बहुत मोटिवेटेड होने चाहिए काम करने के लिए, पढ़ने के लिए, तब आप पढ़ाई कर सकते हैं, अदरवाइज आप नहीं कर सकते। तो एक बात ये भी सोचो, अगर आपका गोल ही क्लियर नहीं है, देखो मैं दो कैटेगरी बनाता हूँ स्टूडेंट्स की, तब आपको समझ में आएगा मैं एग्जैक्टली क्या कहना चाह रहा हूँ। देखो हम ना दो कैटेगरीज बना लेते हैं स्टूडेंट्स की। पहली कैटेगरी है जिनका गोल क्लियर ही नहीं है, उनको पता ही नहीं है कि क्या करना है, और दूसरे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका गोल एकदम क्लियर है, ठीक है, मतलब उनको पता है कि हमें gate ही करना है, gate के अलावा और कुछ नहीं करना। ओके, तो देखो जिनका गोल ही क्लियर नहीं है तो मैं उनको तो पहले यही बात बोलूंगा भाई, एक बहुत बेसिक सी बात बोलता हूं, करियर के लिए सबसे डेंजरस वर्ड्स पता है क्या है? सबसे dangerous words for the career वो है कुछ ना कुछ तो कर ही लेंगे, कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा लाइफ में। अगर आपकी ये थिंकिंग है ना तो आप बहुत गलत ट्रैक पे हैं और ये थिंकिंग आपके करियर के लिए बहुत डेंजरस है। देखो, कुछ ना कुछ तो सबका हो जाता है। अगर आपकी सोच ही है कि आपको बीस पच्चीस हजार की जॉब करनी है, पच्चीस तीस हजार सैलरी मिल जाए बहुत है, तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है भाई, आप इस वीडियो को छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो एटलीस्ट अपने स्टैंडर्ड्स तो सेट करो कि मेरे को इतनी तो अर्निंग चाहिए लाइफ में, इतना तो मुझे करना ही है। अगर आपके घर में अच्छा पैसा नहीं है तो एटलीस्ट आप स्टैंडर्ड तो बढ़ाओगे अपने घर का कि नहीं बढ़ाओगे, ठीक है। तो एटलीस्ट एक स्टैंडर्ड तो सेट करो अपना। तो प्लीज गोल सेट करो प्रॉपरली, ठीक है, क्योंकि बिना गोल के अगर आप काम करेंगे तो काम नहीं होगा, आपसे पढ़ाई नहीं होगी। क्योंकि मैंने अभी आपको बताया padhne ka mann ni karta, आपको जबरदस्ती काम करना है, मोटिवेशन चाहिए। तो अगर आपका गोल ही सेट नहीं है तो मोटिवेशन कहाँ से आएगी भाई, आप कैसे पढ़ाई करेंगे, ठीक है। देखो, मैंने काफी वीडियोस देखे हैं youtube पे और काफी लोगों से मैं बात भी करता हूँ। मैंने 10 साल के करियर में ये चीजें बहुत देखी हैं। स्टूडेंट्स को ना लोग बहुत मिसगाइड कर देते हैं। लोग बोलते हैं कि 4-5 ऑप्शन अपने माइंड में रखो और एक ऑप्शन नहीं हुआ तो ठीक है दूसरा पकड़ लेना, दूसरा नहीं हुआ तो तीसरा पकड़ लेना, एंड सो ऑन। तो स्टूडेंट्स इस चीज को थोड़ा सा गलत सेंस में ले जाते हैं। वो क्या करते हैं, gate की तैयारी करना स्टार्ट करेंगे, समझ नहीं आ रहा तो कैट की तैयारी स्टार्ट कर लेंगे, फिर कैट समझ नहीं आ रही तो समझ नहीं आया तो फिर आप एसएससी की तैयारी स्टार्ट कर लेंगे, एसएससी नहीं आ रहा तो चलो ठीक है बैंक में पीओ की पोस्ट निकली हुई है उसकी तैयारी कर लेते हैं। भाई ऐसे थोड़ी बात बनती है, एक को छोड़ रहे हैं फिर दूसरा फिर तीसरा, ऐसे तो कभी लाइफ में कुछ नहीं कर पाएंगे। और इनफैक्ट मैंने ऐसे भी स्टूडेंट्स देखे हैं अपने करियर में कि gate की तैयारी स्टार्ट करेंगे, नहीं हो रही, छोड़ दिया बीच में, कैट की तैयारी स्टार्ट करी, कैट नहीं हो रहा, उसके बाद फिर gate में आ गए और फिर मैंने काफी उनको समझाया, वो मोटिवेट हुए और फाइनली वो gate कर ले, कर गए। मतलब 2 साल लगा दिए, ड्रॉप कर लिए, लेकिन एटलीस्ट वो कर गए। तो एटलीस्ट मैं यही चीज कहना चाह रहा हूं कि एक गोल तो सेट करो, समझ रहे हो, एक फिक्स रखो गोल। तो देखो मेरी थिंकिंग थोड़ी सी उल्टी चलती है लोगों से। मैं ये कहता हूं कि आप ज्यादा ऑप्शंस देखो ही मत, जितने ज्यादा ऑप्शंस देखोगे ना आपका दिमाग उतना ज्यादा भटकेगा और आप उतने ज्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे, और जितने ऑप्शंस के बारे में सोचेंगे ना और ज्यादा कंफ्यूजन पैदा होगी। तो सोचो ही मत, एक ऑप्शन रखो, उसी पे स्टिक करो और उसी पे पूरी मेहनत लगाओ, 100% अपना जोर लगाओ उस पे। तो अगर आपके माइंड में gate आ चुका है तो प्लीज gate के बारे में ही फोकस करो, उसी के बारे में सोचो और ऑप्शंस मत देखो। और आपका कोई फ्रेंड आपको कहता है कि ठीक है एसएससी की तैयारी कर लेते हैं, वो आसान होता है, वो जल्दी हो जाता है, उसमें जॉब भी लग जाती है, एंड सो ऑन, कुछ कुछ जो भी कहते हैं छोड़ दो उन सब बातों को। मैं फैक्ट बता रहा हूँ, छोड़ दो। और एक कड़वी बात बोलूंगा भाई, अगर आपने इंजीनियरिंग करी है और आपको क्लरिकल काम ही करना था तो आप बीए कर लेते ना भाई, है ना, बीए कर लेते, एमए कर लेते, या कुछ बीएससी कर लेते, कुछ ऐसे आ, मतलब नॉन प्रोफेशनल मतलब डिग्री करते ना। आपने बीटेक क्यों करी है और रादर computer science में बीटेक क्यों करी है?
है ना। तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं लाइफ में भाई। gate की तैयारी करेंगे, आई आई टीज में जाएंगे तो स्टार्टिंग पैकेज 12 से 13 लाख का होगा, बट आप ये क्लरिकल जॉब करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, 30,000 40,000 भी बड़ी मुश्किल से मिलेंगे। तो प्लीज इन गवर्नमेंट जॉब्स और इन सब के पीछे मत भागो। बट फैक्ट है कि बहुत दुनिया 90% लोग इन गवर्नमेंट जॉब्स के पीछे भाग रहे हैं। मेरे को एग्जैक्टली समझ नहीं आता वो क्यों भाग रहे हैं, ठीक है। तो एटलीस्ट मिनिमम स्टैंडर्ड सेट रखो अपना, तो और गोल बहुत अच्छे से क्लियर रखो, तभी आप मोटिवेट हो पाएंगे अंदर से काम करने के लिए, नहीं तो आप मोटिवेट नहीं हो पाएंगे, ठीक है। तो मोटिवेशन जरूरी है, और मोटिवेशन कब आएगी, जब आपका गोल सेट होगा। अच्छा, और भी मैं आपको फैक्ट बताता हूं, मतलब अगर आपने काफी पढ़ा होगा काफी जगह पे, गूगल पे भी आप सर्च कर सकते हैं, विजुअलाइजेशन टेक्निक बहुत अच्छी होती है भाई। विजुअलाइजेशन टेक्निक का यूज कर सकते हैं आप, उससे आपको बहुत मोटिवेशन मिलेगी। मतलब जैसे जहां आप सोते हैं, ऊपर फैन है, फैन पे आप पर्ची लिख दो air 1, एक पर्चा लगा दो। जहां सोते हैं सामने दीवार होगी, वॉल पे लगा दो air 1, वॉशरूम में air 1 लिख दो, वॉश बेसिन पे air 1 लिख दो, मोबाइल में वॉलपेपर air 1, लैपटॉप का वॉलपेपर air 1। तो जब भी मोबाइल खोला कुछ और करने के लिए, जैसे ही आप मोबाइल खोलेंगे air 1 नजर आएगा, आपका माइंड इमीडिएटली स्विच कर जाएगा, ठीक है। कुछ और देखना चाह रहे थे या जो भी आपका माइंड भटक रहा था वो एकदम लाइन पे आ जाएगा, ठीक है। तो विजुअलाइजेशन टेक्निक बहुत अच्छी है, आप इसका यूज कर सकते हैं, आपको इससे काफी मोटिवेशन मिलेगी अंदर से काम करने के लिए, ठीक है। चलिए ठीक है, तो मेन चीज तो है कि आपका गोल एकदम क्लियर होना चाहिए। जब आपका गोल क्लियर होगा तो ही आप कुछ लाइफ में कुछ कर पाएंगे और आप अच्छे से मेहनत भी कर पाएंगे, क्योंकि पढ़ने का सीधी सी बात है, मन नहीं करता, हमारे माइंड पे काफी जोर आता है और आप कंसंट्रेट तभी कर पाएंगे जब आपका गोल क्लियर होगा, तभी आपके अंदर से मोटिवेशन आएगी। क्योंकि बैक ऑफ द माइंड में होगा कि मेरे को नहीं पढ़ना, मेरा मन नहीं कर रहा, बकवास है ये सब कुछ, लेकिन फिर भी आपको पढ़ना है। तो ये सब करने के लिए आपके मतलब सबकॉन्शियस माइंड से उल्टा चलने के लिए आपको मोटिवेशन बहुत चाहिए, ठीक है। तो मोटिवेशन आपको तभी मिलेगी जब आपका गोल एकदम क्लियर होगा, समझ रहे हो, ठीक है। अच्छा, अब दूसरी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं जिनका गोल एकदम क्लियर है, उनको पता है कि हमें gate करना है, gate के अलावा कुछ नहीं करना। तो पहली बात तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप एक स्टेप अहेड हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स से जिनका अभी तक गोल ही क्लियर नहीं है, ठीक है। तो ठीक है, चलो एक स्टेप आप आगे हैं, बट स्टिल आपका padhne ka mann ni kar रहा। वो क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि मेरी थिंकिंग ये कहती है कि आपकी डायरेक्शन गलत लग, चल रही है। डायरेक्शन गलत इन द सेंस आप गलत डायरेक्शन में मेहनत कर रहे हैं। गलत डायरेक्शन मतलब इन द सेंस, जैसे अगर मैं कहूं कि मैंने आपको बताया था कि बुक्स लास्ट ऑप्शन होना चाहिए आपका, बट अगर आप फर्स्ट ऑप्शन बना के बुक्स में ही सीधा घुस रहे हैं और सीधा बुक से पढ़ने की ट्राई कर रहे हैं, तो भाई चीजें आपको समझ नहीं आएंगी और आपको दिक्कत महसूस होगी और आपका फिर ऑब्वियसली padhne ka mann ni करेगा, समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? क्योंकि बुक्स मैंने आपको पहले भी वीडियोस में समझाया है, बुक्स आपके लिए नहीं लिखी गई हैं, प्रोफेसर्स के लिए लिखी गई हैं। तो जब जिस राइटर ने लिखी है बुक वो आपको माइंड में रख के नहीं लिखी हुई है, तो वो ऑब्वियसली आपको समझ में नहीं आएगी, आपको दिक्कत आएगी उसको पढ़ने में, ठीक है। तो प्लीज बुक्स को लास्ट ऑप्शन में रखो। अच्छा, और क्या कारण हो सकता है कि आप कोई वीडियो देख रहे हैं या किसी मतलब गूगल पे आपने सर्च करा और आप कुछ कुछ पढ़ रहे हैं और फिर भी आपका पढ़ने का मन नहीं कर रहा, तो भी मैं वही बात बोलूंगा, डायरेक्शन कहीं ना कहीं गलत है। मतलब आप कुछ ऐसा टॉपिक देख रहे हैं जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है ही नहीं gate के लिए और आप उसमें घुस रहे हैं, तो बैक ऑफ द माइंड में तो चल रहा है आपके कि नहीं ये टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी आप उसको पढ़ते जा रहे हैं, तो ऑब्वियसली आपका पढ़ने में मन नहीं लगेगा। तो सबसे बेस्ट वे आउट है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठाओ, क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन को सर्च करो आप गूगल पे, आपको काफी सोर्सेस मिलेंगे, GATE overflow, geek for geeks, उसमें से आप थोड़ी-थोड़ी उसके सॉल्यूशन को समझो। समझ नहीं आ रहा तो जो भी टॉपिक आपको लग रहा है ना कि ठीक है ये टॉपिक मेरे को नहीं आता, नहीं आता अच्छे से, तो आप उसको सर्च कर सकते हैं, youtube पे वीडियोस देख सकते हैं, या और भी बहुत रिसोर्सेज हैं भाई आज की डेट में तो इंटरनेट पे बहुत बहुत रिसोर्सेज हैं, आप उनसे फिर उनको पढ़ने की कोशिश करो, तो आपके बैक ऑफ द माइंड में ये मैसेज रहेगा कि ठीक है मैं तो वही gate का क्वेश्चन ही सॉल्व कर रहा हूँ, है ना, और ज्यादा तो मैं पढ़ ही नहीं रहा, मैं तो सिर्फ उस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ, पूरा डेप्थ में जाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो आपका मन हंड्रेड परसेंट करेगा, ठीक है। तो मेरी सजेशन यही है कि डायरेक्शन एकदम क्लियर रखो। अगर डायरेक्शन क्लियर होगी तो आपका काम हंड्रेड परसेंट होगा, बट अगर डायरेक्शन ही क्लियर नहीं है, मतलब डायरेक्शन ठीक नहीं चल रही है, तो आपको दिक्कत आएगी, ठीक है। तो डायरेक्शन एकदम फिक्स रखो, अच्छे से रखो, ठीक है। तो चलो ठीक है, मैं समरी में सिर्फ इतना कहूंगा, अगर आपका पढ़ने का मन नहीं करता तो प्लीज घबराओ मत, हर एक स्टूडेंट का यही हाल है, पूरे इंडिया में आप किसी भी स्टूडेंट को उठा के देख लो, हर एक स्टूडेंट का लगभग यही हाल आपको मिलेगा। तो वो पढ़ क्यों पा रहे हैं, जिन पढ़ने का मन नहीं करता बट फिर भी वो पढ़ पा रहे हैं, क्योंकि उनकी प्लानिंग बहुत स्ट्रांग है और उनके गोल एकदम क्लियर है, तभी वो पढ़ पा रहे, पढ़, पढ़ पा रहे हैं और उनके माइंड में, मतलब सबकॉन्शियस माइंड में बातें फीड हैं कि मुझे ये करना ही करना है, ठीक है। तो अगर आपका गोल क्लियर नहीं है और अगर आप, अ, मतलब डायरेक्शन गलत चल रही है तो फिर आपका पढ़ने का मन नहीं करेगा, ठीक है, आप मतलब पढ़ेंगे नहीं, ठीक है। चलिए ठीक है, thank you, thank you so much.